नमस्ते, जैसे हम नमें पिछले बार जाना कि कैसे हम स्वार्ग येश्य मसी के साथ जा सकते हैं, इस पार हम ये जानेंगे कि येश्य मसी के ही द्वारा हम स्वार्ग जा सकते हैं, उनके सिवाए कुछ और हमें स्वार्ग नहीं लेकर जा सकता। इसलिए आज का वचन यह है, यहुत्रह 14 कछे, जिसमें कहता है, मैं ही मार्क, मैं ही सत्य और मैं ही जिवन हूँ, मैं ही स्वाइब कोई स्वाइब नहीं जा सकता, तो इसी तरह हम जानेंगे, कि येश्मसी के दोरा हम कैसे अकेले स्वाइब जा सकते, उनके स्वाइब सक्षी उनके बिना हम किदर भी और नहीं जा सकते, उनके बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते, उनी के द्वारा हम जीवन पासकते, उनी के द्वारा हम सत्य पासकते और उनी के द्वारा हम स्वाइब जा सकते, तो ये पासन जब ऐसे चीज़े कहता था, के दियों को बिल्कुल पसंद मेरा मार जो छे को बढ़ा मों अन्यों को सोद्धा से निवह ऐं खुनान खुण थे हुमेरे मेरे पत्सक्राव्रणी। मदमis attracting को rac Marcus को सब्सक्राव पत्सक्राव है जब मेरें खुनान। मязगे लिजान को हिपनी को सब्सक्राव है कि मेरा माल के और उनके पर मैं विश्वास करूंगा तो उनी के द्वारा में स्वर्चा सकता हूँ तो पासवान कुछ चीजे करता है वो पेपर लेके कुछ करता है हम देखेंगे कि वो क्या करता है क्या परिशाद करते हो कि वो पासवान ये बता सकता है कि एक ही कागत से कि एश्यमसी जीवन है एश्यमसी ही मार के और एश्यमसी सकते है जी हाँ एक ही कागत से हम जान सकते है कि सची एश्यमसी ही मार के एश्यमसी ही सकते है उनी के साथ हम स्वर्च जा सकते है परन्तु अगर येश्य मसी को हम जीवन से निकानेंगे तो एक ही चीज हो सकता है हम एक ही जगा जा सकते हैं आपको क्या लगता है? वो कौन सा जगा लेगा? मैं आपको बताती हूँ क्या आप इसे पढ़ सकते हैं? आपको क्या लगता है? अगर हम येशी मसी के उपर नई विश्वास करेंगे तो हमारे सामने क्या हो सकता है? क्या आप इसे पढ़ सकते हैं? ये है नर्क अगर हम येशी मसी के उपर विश्वास नहीं करते हैं तो हमारे जीवन का अंत यही है वो है नर्क इसे लिए हम ये बोल सकते हैं, जैसे वो पास्वा ने बताया, ये शुमसी ही अपना स्वाइप जाने का रस्ता है, उनी के सिवाए हम किदे नहीं जा सकते हैं, उनी के साथ हम स्वाइप बिल्कुल जा सकते हैं तो इस चीज के लिए हमें बिल्कुल ज़रूत होने के दो चीज ये है, कि एफो साइज का एक कलर पेपर और अपना कैची, तो मैं आपको सिखाऊंगी कैसे हो पास्वान ने ये आर्ट आपके सामने पेश किया है, तो उन्होंने पहले ही सबसे पहले बात ये है, कि उन्होंन तो इसी तरह गर आप इसे एक ट्राइंगल की तरह फोल्ड करेंगे, इसी तरह और उसको एक और ट्राइंगल में बद चेंज करेंगे, इस तरह तो आपने इस पहले खोल्ड किया फिर एक दुसरा ट्राइंगल इस चीज को आप एक और हाफ में चेंज करेंगे इस तरह तो दो ट्राइंगल के बार उसे आदा और फिर एक और आदा बनाएंगे तो एक और आदा और इसको छोटे छोटे इससे काटेंगे तक्रीव पर इतना बिल्कुल ध्यान दीजे कि आपने इसे छोटे आंगल वाले साइड से काटा है काटने के बाद आप इसके छोटे पीसेस को बाजी में रख सकते हैं और यह रहा आपका क्रूस और आप यह छोटे छीजों को अगर आप खोल के रखेंगे तो आपको आसानी से न रख में सकता है न यह रहा आपका न और यह रहा आपका र और आपका पाइनल क कर इस तरह आप यह क्राफ्ट पूरा कर सकते हैं और इसी तरह मैं आपको वापिस जाद लगना जाती हूँ कि आज का वचन यही कहता है कि एसी मसी के द्वारा हम सवय जा सकते हैं वो ही अपना मार्ग है वो ही अपना सत्या है और उनी के बावजुत हम किदर और नहीं जा सकते हम बिलकुल ही नर्ग जाएंगे एसी मसी के सवाइब हम नर्ग जाएंगे और एसी मसी के साथ हम सवय ज तो हम शे प्रवाल को मिलेगी